Brought to you by HOWZAT. First game free. Download the app now.
कहते हैं जिन आँखों में उम्मीद और सपने होते हैं उन आँखों को नींद कहाँ आती है। मेरे पीछे है ये डिफेंस कॉलोनी का पॉश इलाका जहाँ 23 वर्षीय PoleVaulter देवराज अपने सपने को साकार करने में जुटे हैं। आइए बात करते हैं देवराज से जो कि इस घर में एक SECURITY GUARD का काम कर रहे हैं अपने सपने को साकार करने के लिए। देवराज कुछ साल पहले राजस्थान से दिल्ली आए थे PoleVault में अपना करियर बनाने के लिए, लेकिन दिक्कतों की वजह से वो इस घर में अब SECURITY GUARD का काम कर रहे हैं। देवराज, बहुत बहुत स्वागत है आज तक में आपका।
थैंक यू मैम, आपका थैंक यू बहुत बहुत मैम।
आ, देवराज, आप इस घर में SECURITY GUARD का काम कर रहे हैं, क्या परिस्थिति आई थी कि PoleVault और SECURITY GUARD दोनों साथ-साथ कैसे क्यों करना पड़ रहा है?
मैम वही इधर खर्चा नहीं चलता था पहले, फिर वो PoleVault के लिए घर वालों के घर वाले भी सपोर्ट नहीं करते थे, घर वाले सपोर्ट नहीं करते थे तो उसके बाद फिर प्रॉब्लम्स आ गई। तो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए एक ही तरीका कि नाइट सिक्योरिटी ड्यूटी कर सकता हूँ और इसमें डे में मैं गेम भी कर सकता हूँ, इसीलिए नाइट जॉब करता था ताकि गेम भी चालू रहे, मेरा गेम प्रॉब्लम नहीं आए गेम में। तो नाइट ड्यूटी करके मैं फिर गेम कर लेता हूँ मैं गेम कर, इसीलिए उस नाइट ड्यूटी से तो मेरा खर्चा चल जाता महीने का। खर्चा चलने के बाद फिर उधर से उससे फिर गेम भी कर सकता हूँ मैं दिन में।
तो ये आप मुझे ये बताइए देवराज कि ये जो PoleVault है, India में ज़्यादा लोग जानते नहीं हैं ये कौन सा गेम होता है, आपको इसमें इंटरेस्ट, रुचि कहाँ से आई?
मैम घर पे गांव में थे ऐसे ही सारे खेल रहे थे तो किसी मतलब टीवी होती थी तो वो SergeyBubka का उनका गेम आता था। बाद में पता चला, नाम नहीं जानता, लेकिन बाद में क्या आता था कि उनका गेम PoleVault आ रहा था, तो उनको देख के मेरे को बच्चा था तो इंटरेस्ट आ गया कि ये पोल है, पोल के सारे ऊपर जा रहे, अच्छा कर रहे ऊपर, मतलब तो उसके देख के मेरे को इंटरेस्ट, वहीं से इंटरेस्ट आ गया था कि मेरे को ये करना है अच्छा। और वहाँ से फिर मैंने धीरे धीरे पता करना स्टार्ट कर दिया था स्कूल में जो
आपने तो वुशु भी किया है।
हाँ मैं वुशु भी किया था, लेकिन वुशु में थोड़ा डर लगता था क्योंकि मारने पीटने का ज़्यादा था तो इसीलिए डर लगता था और उसमें मेरा स्टेट मेडल था, लेकिन उसमें इंटरेस्ट नहीं था।
तो और ये मुझे बताइए देवराज कि आपको कब लगा कि हाँ मुझे PoleVault में अपना करियर बनाना है और इसको एक बिल्कुल सीरियस लेवल पे सोचना है, कब ऐसा लगा?
जब मैं नाइन्थ क्लास से मैं फेल होने के बाद थोड़ा टेंथ ट्वेल्थ पढ़ता था, फिर उसके बाद लास्ट आ गया कि अब करना क्या है ट्वेल्थ के बाद करियर के बारे में सोचना है। तो उसके बाद फैक्ट्री वो लास्ट ऑप्शन पढ़ाई में तो कमज़ोर थे, पढ़ाई में इतना नहीं हो पाते थे कि नौकरी लग जाएँगे, जॉब लग जाएँगे। फिर एक तरीके से मैं प्रॉब्लम्स की वजह से भूल गया था कि क्या। फिर उसके बाद जब प्रॉब्लम आई गया तो फैक्ट्री जाओ, काम करो या कुछ करने के लिए लास्ट ऑप्शन, क्योंकि पढ़ाई तो चलती रहती है। तो फिर मैंने देखा कि वापस उसी कंडीशन में जाएँगे तो बहुत बुरा होएगा अपने मेरे साथ कि इतना मतलब बाहर निकल गया और फिर वापस करने के बाद, फिर उसके बाद मेरे को एक ही ऑप्शन मिला था गेम कि sports में sports ही कर सकता हूँ और PoleVault ही करना है मेरे को और अच्छा करना है।
फैमिली से सपोर्ट मिला था?
नहीं मैम, फैमिली इतना इस गेम के बारे में नहीं जानती है, वो अभी थोड़ा मतलब जानती है लेकिन पहले नहीं जानती थी। हमारे उस तरफ sports का क्रेज़ इतना है नहीं, उस तरफ पढ़ाई का क्रेज़ है तो इतना sports में ध्यान नहीं देते। अभी भी बच्चे ध्यान नहीं देते, अभी भी वही कंडीशन है कि प्रॉपर इक्विपमेंट्स नहीं मिलते वहाँ पर, तो वहाँ पर इतना sports का है नहीं। तो मैं मेरे को करना ही था, इसीलिए मैं बाहर निकला था। पता करता था कि कैसे क्या होता, PoleVault पोल कहाँ से मिलेगा। पहले बम्बू स्टाइल से करता था, तो बम्बू से भी मेरा डिस्ट्रिक्ट स्कूल गेम्स में मेडल था डिस्ट्रिक्ट में। तो उसके बाद थोड़ा धीरे धीरे होने लगा। फिर उसके बाद वो फाइबर का हो गया था कि फाइबर कहाँ से लेके आए, क्योंकि नाइन एक लाख का आता, इतना महँगा, क्योंकि घर वाले बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते।
फाइबर जो मैट्रेस होता है आप उसकी बात कर रहे हैं?
हाँ, तो वो बहुत महँगा आता, करीबन एक लाख का एक पोल आता। तो उसमें अगर रिस्क थी कि उसमें भी अगर बिना कोच से मंगाए तो कुछ पता नहीं चल सकता कि कितना एल बी एस का होता, पावर कम ज़्यादा वेट के अनुसार आता, तो वो हम मैं भी नहीं मंगा सकता था। धीरे धीरे पता किया था, फिर जयपुर, फिर मैं जयपुर निकल गया था। जयपुर निकलने के बाद वहाँ पर
जयपुर में भी आपने किसी फैक्ट्री में काम किया था और वहाँ पे काफ़ी दिक्कतें आई थी, वो बताइए।
हाँ, वहाँ पर भी काफ़ी काफ़ी दिक्कतें आई थी। काफ़ी स्टेडियम में स्टेडियम में बहुत सारी प्रॉब्लम आई थी, थी क्योंकि एक्चुअली में जो जानते थे PoleVault वो भी नहीं बोलते थे कि क्या PoleVault है। जो लड़के यहाँ पर दिल्ली में आके भी गए थे वो भी नहीं जानते थे कि PoleVault.
आप भी कुछ और कहते थे PoleVault, तो आपको भी नहीं पता था क्या, किस नाम से बुलाते थे?
मैं बांस कूद बोलता था पहले, PoleVault इंग्लिश एक्चुअली में इंग्लिश है तो हिंदी में बाँस कूद ही बोलते हैं इसको, बम्बू स्टाइल बोलते हैं, बाँस कूद बोलते हैं इसको। तो उसके बाद धीरे धीरे जैसे बाँस कूद बोलता था तो लोग समझ से, फिर मैंने कहा कि PoleVault, फिर इंग्लिश में PoleVault बोलते हैं, फिर फिर PoleVault के बारे में पता किया था, नेट पे देखता था। तो India का रिकॉर्ड उस टाइम पाँच तेरह था, तो मेरे को लगा था कि मैं कर जाऊँगा अच्छा, लेकिन वो स्ट्रगल करते करते फिर थोड़ा
दिल्ली में आने का कब सोचा आपने और दिल्ली ही क्यों सोचा कि आपको लगा कि यहाँ आके जो चीज़ें राजस्थान में नहीं हो रही है वो यहाँ आके आपको लगा कि आपके सपने साकार होंगे?
राजस्थान में अभी वहाँ पर अभी भी पिट नहीं है, वहाँ पर स्पोर्ट्स का इतना अभी भी क्रेज़ है, लेकिन वहाँ पर इक्विपमेंट्स नहीं है अभी। इक्विपमेंट्स वहाँ पर अभी भी नहीं है, अभी PoleVault का कुछ नहीं है, सिंथेटिक भी अच्छा नहीं है और वहाँ का मतलब PoleVault तो बिल्कुल ही नहीं है, क्योंकि PoleVault बहुत मतलब ये मैम हम तीन चार ही है राजस्थान के, वही करते हैं। तो उन, उन्होंने बात की, वो बोले कि तीन चार के लिए पिट भी नहीं खरीद सकते हैं, तो आपको बाहर ही करनी पड़ेगी ट्रेनिंग। तो फिर उसके बाद में बाहर देखता था कहाँ पर है, पटियाला भी गया था, पटियाला कुछ दिन तैयारी की थी मैंने, तो कुछ दिन तैयारी के बाद पटियाला भी बंद कर दिया गया था वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स के कारण।
देवराज, और यहाँ जब आप दिल्ली आए तो आपको किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ा? आ, हम आपके घर भी गए थे, हमने आपके घर में देखा एक छोटी सी रूम है आपके साथ, आपके पार्टनर रहते हैं, जो आपके दोस्त हैं वो रह रहे हैं, तो किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ा? पोल आप बताते हैं बहुत महंगा आता है, जो मैट्रेस होता है वो एक एक लाख का आता है, जिसके लिए आपको छः मैट्रेसेस चाहिए होते हैं, पोल होचे हैं एक लाख के, के पोल आ जाते हैं, तो ये कहाँ से खर्चा निकलेगा और किस तरह की दिक्कतें आई हैं वो बता दीजिए।
हम जब पहले यहाँ पर दिल्ली में आया था, अकेडमी थी, अकेडमी में पोल रखते थे तो थोड़ा यूज करते थे, तो उनका पहले तो यूज करते थे हम पोल, और मेरा पर्सनल भी पोल है, इधर उधर जैसे तैसे पैसे बचा के पर्सनल भी ख़रीदा था मैंने पोल, पर्सनल पोल भी है मेरा। वो उसके बाद अभी अभी हमारे पास पोल नहीं है क्योंकि एकेडमी बाहर चली गई बेंगलोर, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है अभी, तो हम खुद ही पर्सनल तैयारी करते, पर्सनल हमारा कोच है वही करवाते तैयारी। उसके लिए काफ़ी प्रॉब्लम आई थी दिल्ली में आने के पहले कि क्या वहाँ पर जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्योंकि एक्चुअली में ये है कि वहाँ यहाँ पर भी आने से पहले मैं जॉब के बारे में ढूंढता था गेम से पहले कि जॉब मिल जाए उसके बाद में गेम है, क्योंकि पहले यहाँ पर रहने का खाने का खर्चा कैसे कैसे निकले उसके बाद में गेम है, क्योंकि जब खर्चा ही नहीं यहाँ पर रह ही नहीं सकेंगे गेम कैसे करेंगे।
खर्चा कैसे निकलेगा?
तो उसके लिए फिर मैंने यहाँ पर ड्यूटी SECURITY की सारा पूरा प्लान बनाया था कि नाइट में कर सकता हूँ, सोने के तो मैं दिन में भी जैसे तैसे मिलेगा, लेकिन दिन में मैं फ्री रहता हूँ, तो दिन में मेरे को टाइम चाहिए, रात नाइट में सभी रूम पे सोते हैं तो मैं इधर मतलब ड्यूटी कर लेता हूँ दिन में, फिर सुबह प्रैक्टिस करके दिन की सुबह नाश्ता कर दिन में दो तीन घंटे सोने को मिलता है, उसमें सो के वापस ग्राउंड जाके प्रैक्टिस करके खाना लेके शाम का, फिर उसके बाद में सीधा मैं इधर ड्यूटी आ जाता हूँ वापस।
तो कि दो घंटे सोते हैं, दो घंटे की नींद मिलती है, डाइट मिल पाती है आपको?
मैम डाइट भी नहीं मिल पाती, नींद भी नहीं मिल पाती और ये है कि गेम मिल पाता क्योंकि इनकी वजह, क्योंकि डाइट तो इनसे खर्चा नहीं चलता नॉर्मल, क्योंकि एक्चुअली में नौ आठ नौ हज़ार में दिल्ली का खर्चा चलाना बहुत मुश्किल, रूम किराया देना और खाना पीना तो नॉर्मली खाते क्योंकि इतना जब पैसे हो तब खाएँ, जब है ही नहीं तो कहाँ से खाएँगे मैम। तो पैसे पहले ही एडजस्ट हो जाते कि रूम के देने उनके देने खर्चा, तो इसीलिए कुछ खा नहीं सकते, प्रॉब्लम्स होती, तो इसीलिए हम इन्हीं पैसों में चलाना पड़ता है। जैसे इन्हीं आठ नौ हज़ार के अंदर ही सब कुछ हमारे को महीने का खर्चा निकालना, अगर कोई अदर हो गया था तो फिर वो किसी से लेना पड़ता, अगर कुछ प्रॉब्लम हो जाए, कहीं बाहर जाना हो, जैसे अभी कंपटीशन जा रहा हूँ मैं तो अभी कंपटीशन के लिए भी ये है कि मेरे को उधार लेने पड़ेंगे क्योंकि इतने पैसे इसमें ये है कि रूम किराया ही चल पाता, खाना पीना पीना ही नॉर्मल हो पाता, लेकिन कंपटीशन जाता हूँ तब किसी से उधार ही लेने पड़ते हैं, तो अभी इतना मतलब यही हो रही प्रॉब्लम्स बहुत।
देवराज, आपने मुझे बताया कि जो आपका पिट है वो नहीं है, मैट्रेस नहीं है, तो उसको लेकर क्या Government से या SAI से कोई मदद मिली है?
नहीं, Government ने नहीं तो कई मदद नहीं मिली, SAI से भी नहीं मिली क्योंकि अभी तक कोई मिला नहीं है, क्योंकि किसी का मदद नहीं मिली Government की मेरे को कि पिट के लिए या किसी पोलों के लिए या किसी फाइनेंशियल प्रॉब्लम या पैसों की जो भी अभी किसी की प्रॉब्लम्स, अभी मेरी कोई इसी से नहीं हुई बात Government से।
मैं मेरे कैमरा पर्सन संजीव जी को बोलूँगी कि थोड़ा सा वो अपना कैमरा को वो करें और दिखाएँ इनके शूज़ को। ये शूज़ जो हैं ये देवराज अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पहनते हैं। देवराज, PoleVault के लिए जो एक अलग जूतों की ज़रूरत होती है, स्पाइक्स वालों की, आपने मुझे बताया था इससे पहले कि जो हैं आप जो जूते हैं लोग आपको देते हैं, मद, दोस्त लोग आपकी मदद करते हैं, कहाँ से लाते हैं ये जूते, कि कोई किस तरह से मदद मिली उसको लेकर?
मैम जूते की फ्रेंड वगैरह कर देते हैं क्योंकि इतना आठ दस हज़ार के जूते नहीं खरीद पाते हैं और अगर वो दूसरे अगर लोकल ख़रीद लेते उनमें दर्द हो जाता एडी में, पैरों में, तो दर्द के कारण इंजरी हो जाती थी तो थोड़ा डर लगता, तो इसीलिए डर से अच्छा तो किसी का पहन लो वो अच्छा है, क्योंकि दर्द से अच्छा वो है कि किसी का पहन लो, तो इसीलिए फ्रेंड वगैरह दे देते जूते कोई। और स्पाइक्स तो मतलब अच्छे अगर आते थे, स्पाइक्स की भी अभी आई थी मेरे मदद मिली स्पाइक्स लेने की, PoleVault के जो अलग शूज़ आते वो महँगे आते बारह हज़ार के, बारह पंद्रह हज़ार तक आते तो उसके लिए मेरे को हेल्प मिली थी। उसके लिए मैं ये होता है कि स्पाइक्स भी लोकल लेंगे तो चलेंगे कम, अच्छे क्योंकि उनमें थोड़ा अच्छा रहता है कि चलो बाहर जा रहे खेलने के लिए तो कोई स्पाइक्स फट नहीं जाए। पहले पुराने वाले स्पाइक्स थे, लिए थे, लेकिन वो फट गए थे, कुछ टाइम ही चले, तो इसीलिए थोड़ा स्पाइक्स भी अलग ही आते इसके, इसीलिए थोड़ा वो पैसे, ज़्यादा पैसे लगते, लेकिन वो अभी मदद मिली थी मेरे को।
अब हमने देखा दोस्तों किस तरह से TokyoOlympics में NeerajChopra ने कुछ ऐसा कर दिखाया जो आज तक इंडियन स्पोर्ट्स में कभी नहीं हुआ था। ट्रैक एंड फील्ड में पहली बार गोल्ड लेके NeerajChopra आए और एक उम्मीद जगाई कि जो पहले कभी नहीं हुआ वो आप उसको सपना देख सकते हैं उस चीज़ का। ये सपना आपका भी है कि Olympics में जाएं और जिस तरह नीरज ने अपने ना, देश का नाम रोशन किया, आप भी Olympics में जाकर अपना नाम, अपने देश का नाम रोशन करना चाहते हैं?
हाँ मैम, यही सोच है, यही करना चाहते हैं हम, क्योंकि एक बार ओलंपिक खेलना कैसे भी करके, क्योंकि India से कोई नहीं गया अभी तक ओलंपिक, क्वालिफाई नहीं कर पाते, क्योंकि उन मेरे साथ ही नहीं कई लड़कों के, मेरे फ्रेंड्स के साथ कई सारी प्रॉब्लम्स होती, पोल नहीं मिलते प्रैक्टिस के लिए, प्रॉपर नहीं मिलती प्रैक्टिस के लिए जगह। अभी भी हम प्रॉब्लम झेल रहे काफ़ी, मतलब काफ़ी मतलब प्रॉब्लम हो रही, क्योंकि प्रैक्टिस के लिए हमारे को कहीं दूर जाना पड़ता प्रैक्टिस करने के लिए, उसमें भी हमारी बॉडी थक जाती कई बार, कई बार वहाँ पर जाने के बाद भी हम नहीं कर पाते हैं, क्योंकि अभी तो एक ही सपना है कि कैसे भी करके इन प्रॉब्लम्स को साइड में रख के एक बार ओलंपिक खेलना है, क्योंकि India से कोई अभी तक गया नहीं है ओलंपिक। तो मेरी ये है कि एक बार कैसे भी करके प्रैक्टिस अच्छी चलने लग जाएगी तो फिर उसके बाद में मैं सपना यही है कि एक बार ओलंपिक खेलना है, इसी PoleVault में ही, PoleVault में ही ओलंपिक खेलना है। और एक बार कोई गया नहीं, इसीलिए एक बार ये दिखाना कि PoleVault में मैं जा सकता हूँ प्रैक्टिस करके।
तो ये सपना साकार करने के लिए कुछ साल पहले देवराज राजस्थान से दिल्ली आए थे। हम उम्मीद करते हैं कि जिस तरह से NeerajChopra ने ये सपना Javelin में देखा था, उस सपने को देवराज ओलंपिक में PoleVault में साकार करेंगे। कैमरा पर्सन संजीव कुमार के साथ शाजिया अब्बास, दिल्ली, आज तक।